Welcome to AD smart classes. Good evening class, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। चलिए अपनी आज की क्लास स्टार्ट करते हैं जो है pronoun पार्ट टू। तो इसके बारे में हम देख लेते हैं एक बार। पहले हम प्रीवियस कॉल का एक बार रिकॉल कर लेते हैं कि हमने प्रीवियस कॉल में क्या पढ़ा था। तो pronoun क्या होते हैं? What are pronoun? Pronouns are those word which use instead of noun. जो नाउन की जगह पर यूज़ होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? Pronoun बोलते हैं। जैसे कि अपने नेम से क्लियर है, those word use instead of noun. तो एक बार देख लेते हैं कि नाउन के pronoun के काइंड्स क्या थे। पहला था आपका पर्सनल pronoun, दूसरा demonstrative, third one distributive, fourth one reflexive, emphatic, sixth one आपका रेसिप्रोकल। तो एक बार इसको शॉर्ट में समझ लेते हैं ये नाउन होते क्या हैं। जैसा कि हमने प्रीवियस क्लास में देखा था, पर्सनल pronoun जो पर्सन से रिलेटेड होते हैं आपका, जैसे फर्स्ट पर्सन क्या हो जाएगा, फर्स्ट पर्सन आपका होता है आई और वी, सिंगुलर में आई और प्लूरल में वी हो जाता है। डेमोन्स्ट्रेटिव मीन्स किसी को इंडिकेट करना, दिस और that, these, those का यूज जिसमें करते हैं। डिस्ट्रीब्यूटिव आपका क्या हो जाएगा, जब हम डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड कुछ बात करते हैं, जैसे कि हम ईच एंड एवरी इस टाइप का यूज़ करते हैं। रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव जैसे नेम से क्लियर है, रिफ्लेक्ट होना, जब चीज़ें आपसे रिफ्लेक्ट होती है, जैसे आप मिरर में देखते हो तो आप खुद देखते हो ना, उसी हिसाब से इसमें हो जाएगा, क्या हो जाएगा, आई के लिए माई सेल्फ, दे के लिए देम सेल्फ, इस टाइप से। एम्फेटिक और रिफ्लेक्सिव में क्या डिफरेंस था, जब हम कह रहे हैं कि हमने ये काम खुद किया है तो आपका रिफ्लेक्सिव है, जब हम बोलते हैं हमने ये काम खुद से ही किया है, I myself do this work, तब क्या हो जाएगा एम्फेटिक। और रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, एक दूसरे के रेसिप्रोकल, जैसे आपने मैथ्स में पढ़ा होगा उसी हिसाब से है कि जैसे दो लोग हैं तो उनके लिए क्या हो जाएगा, वन अनदर, ईच अदर, और दो लोग से ज़्यादा है तो क्या हो जाएगा आपका वन अनदर हो जाएगा। चलिए फिर हम आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास का पहला वर्ड क्या आपका, पहला रूल है rule one, he, I, she and they cook the food. अच्छा, इसका पहले हम रूल देख लेते हैं, इसमें रूल क्या है। जैसे कि आपका सब्जेक्ट दिया है, एक रूल होता है वन टू थ्री और दूसरा रूल होता है आपका टू थ्री वन। तो पहले इस रूल को समझ लेते हैं कि वन टू थ्री और टू थ्री वन का रूल क्या होता है। जैसे वन टू थ्री ये हम कब यूज़ करेंगे, या तो आपके जो सब्जेक्ट है वो प्लूरल फॉर्म में होंगे, तब हम वन टू थ्री यूज़ करेंगे। जैसे कि वी यू दे, ये आपका प्लूरल हो जाएगा। तो आप क्या बोलोगे, इसी सीक्वेंस में यूज़ करोगे, वन टू थ्री के सीक्वेंस में यूज़ करोगे। या फिर आपने कुछ नेगेटिव काम किया, कुछ ख़राब किया है, कुछ क्राइम किया है, कुछ भी नेगेटिव किया है, तो तब आप यूज़ करोगे। जैसे कि तब आप सिंगुलर में भी वन टू थ्री यूज़ करोगे, तब क्या हो जाएगा, I you and he did this crime. जब आपने क्राइम किया है, कुछ नेगेटिव काम किया है, कोई भी नेगेटिव एक्टिविटी की है, तब हम वन टू थ्री का ही रूल अपनाते हैं। अदरवाइज सिंगुलर में हम टू थ्री वन का ही रूल देखते हैं। चलिए हम अपना सेंटेंस देख लेते हैं, अपने सेंटेंस में वापस आते हैं। क्या बोल रहा, he I she and they cook the food. खाना बनाना तो अच्छी बात है ना, तो खाना बनाना कौन सी बुरी बात है। तो यहाँ पे कौन सा रूल हो जाएगा आपका, टू थ्री वन। तो क्या हो जाएगा, टू में क्या आएगा आपका, टू थ्री वन में। और जब टू थ्री वन नहीं दिया होगा तो आप टू को स्किप कर देंगे, आपको यहाँ पर टू नहीं गिवन है तो आप टू को स्किप कर देंगे। फिर क्या हो जाएगा, he she and I cook, he she and he she they and I cook the food, हम सबने मिलके खाना बनाया। रूल आपका यही रहेगा टू थ्री वन वाला। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, I your brother and you will be you will be partners, I you will he will be the partners. हम सारे क्या हो जाएंगे, पार्टनर्स हो जाएंगे। तो पार्टनर्स का यहाँ पे क्या रूल हो जाएगा, अभी हमने बताया कि टू थ्री वन का रूल है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, टू में क्या आएगा आपका, सेकेंड पर्सन होता है, हमने बात की थी। थर्ड पर्सन कौन हो जाएगा आपका, जो यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, कौन नहीं प्रेजेंट है, उसका ब्रदर, your brother है ना, बोले कि मैं, तुम और तुम्हारा भाई, तो तुम्हारा भाई यहाँ पर प्रेजेंट नहीं है, नहीं तो हम यू करके उससे भी बात करते तो यहाँ क्या हो जाएगा, second person, third person, first person, तो क्या बन जाएगा, second person, third person and I, you, your brother and I will be the partner. तो तुम्हारा भाई और हम क्या हो जाएंगे, पार्टनर हो जाएंगे। तो क्या रूल लग जाएगा आपका, टू थ्री वन वाला रूल लग जाएगा। यहाँ पे पार्टनर होना ये तो नहीं लिखा है कि हम क्राइम पार्टनर होंगे। अगर क्राइम पार्टनर अगर स्पेशली मेंशन करते तो हम कौन सा रूल लगाते, फर्स्ट पर्सन में वन टू थ्री का रूल लगाते। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, John I and Hari have finished our studies. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, जॉन थर्ड पर्सन है, जॉन यहाँ पर प्रेजेंट है नहीं, हरी प्रेजेंट है नहीं, तो ये कौन से पर्सन हो जाएंगे, थर्ड पर्सन। और I means speaker यानी मैं, तो मैं कौन सा पर्सन होता है, फर्स्ट पर्सन। तो यहाँ क्या हो जाएगा, John Hari and I have finished our studies, John Hari और मैंने अपनी स्टडीज फिनिश कर ली है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, आई जो है आपका नियरेस्ट सब्जेक्ट जो होता है उसके अकॉर्डिंग हम आपका पॉजेसिव लगाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं, I and him are very good friends. तो यहाँ क्या हो जाएगा, हम अच्छे दोस्त हैं, बैड फ्रेंड्स तो है नहीं, हम कोई थीव्स नहीं है, कोई भी रैकेट्स नहीं है, तो यहाँ पे क्या है, अच्छी चीज़ है ना। तो यहाँ पे कौन सा रूल लगेगा, टू थ्री वन। तो टू थ्री के अकॉर्डिंग कौन आएगा पहले, ही, and I are very good friend, वो और मैं अच्छे दोस्त हैं। क्या हो जाएगा? वो और मैं अच्छे दोस्त हैं। Next, Tina and I will be good friend, तो यहाँ क्या हो जाएगा? टू थ्री वन। आपको हमेशा ये वाला ही रूल याद रखना, एक रूल याद रखेंगे तो दूसरा ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। हमेशा टू थ्री वन का रूल याद रखिए। टू थ्री वन जब सिंगुलर हो चीज़ें और क्या हो, पॉजिटिव वे में हो, बाकी रेस्ट के लिए वन टू थ्री हो जाएगा। तो यहाँ क्या हो जाएगा? टू थ्री वन, तो यहाँ पे थ्री है और ये वन है, तो ये वाला सेंटेंस ऑलरेडी करेक्ट दिया हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आपका सेंटेंस क्या दिया हुआ है? रूल टू, रूल टू में क्या कह रहा है? जैसे आपका सब्जेक्टिव केस की बात हो रही है, कौन से केस की बात हो रही है? सब्जेक्टिव केस की। जब हम वर्ब के फॉर्म में देखते हैं कि सब्जेक्टिव केस की बात हो रही है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? It is me who can help you. पहले तो आप इस सेंटेंस की हिंदी निकालेंगे, क्या बोलेंगे आप? It is me who can help you, ये मैं हूँ जो तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ। आपने बोला ना मैं हूँ, तो मैं की english क्या होती है? मी की आई, तो यहाँ क्या हो जाएगा? It is me who can help you, ये मैं हूँ जो आपकी हेल्प कर सकता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? सब्जेक्टिव केस हो जाएगा। सेम नेक्स्ट देखते हैं, if I were him, सबसे इंपॉर्टेंट है ssc favourite, CGL favourite sentence है। If I were him, ये आपका, अ, pronoun की तरह से भी होता है और आपका कंडीशनल सेंटेंस में भी आता है। If I were him, यदि मैं वो होता, ये सेंटेंस आपके एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। If I were him I would accept the proposal, तो क्या बोलता है कि अगर मैं वो होता तो मैं उसका प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेता। वो होता मीन्स पर्सन होता ना, उसका ऑब्जेक्टिव केस तो नहीं होता। तो यहाँ क्या हो जाएगा? If I वर ही, अगर मैं वो होता तो उसका proposal I would accept the proposal, मैं उसका प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेता। समझ में आया? तो क्या हो जाएगा? It is के बाद हमेशा अगर हम सब्जेक्ट की बात करें तो सब्जेक्टिव केस होगा, यहाँ पर ही आई इसका यूज़ करेंगे, ना कि हिम और मी का यूज़ करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ देखते हैं। आपका नेक्स्ट सेंटेंस क्या है? नेक्स्ट रूल है रूल थर्ड। रूल थर्ड की बात अगर हम करें, जैसे आपका ट्रांजिशन वर्ब है, यहाँ पर ट्रांजिशन वर्ब, ट्रांजिशन वर्ब क्या होती है? जो लेट से स्टार्ट होती है। और क्या है? Now there is no confusion between you and, और आपका प्रीपोजिशन की बात हो रही है। What are preposition? Preposition are relating words, जो आपका फर्स्ट वर्ड से या फर्स्ट नाउन से और दूसरे नाउन का आपस में कनेक्शन करते हैं, उनको बताते हैं, रिलेट करते हैं उनका आपस में, उनको प्रीपोजिशन बोलते हैं। देखते हैं let they speak the truth, तो क्या बोलेंगे हिंदी की? सबसे पहले हिंदी निकालेंगे कि उनको सच बोलने दो, तो उनको सच बोलने, वे सच बोलेंगे ये नहीं बोल रहे हैं। Let they speak the truth क्या हो जाएगा? Let them.
Let them speak the truth, उनको सच बोलने दो, कहते हैं ना उनको ये काम करने दो। लेट से जब सेंटेंस की शुरुआत होती है यानी ट्रांजिशन वर्ब से शुरुआत होती है तो हम क्या बोलेंगे, यहाँ पे सब्जेक्टिव फॉर्म ना आके क्या हो जाएगा आपका ऑब्जेक्टिव आ जाएगा। कहते हैं ना let us, जब हमने बोलते हैं ना, हमेशा बोलते हैं let us सी, देखते हैं कि क्या करना है, बोलते हैं, तो let us आपका अस क्या हो जाता है, ऑब्जेक्टिव फॉर्म हो जाता है। सेम आप देखोगे जब भी आपको लेट से स्टार्ट करके कोई सेंटेंस देंगे तो आप उसको किससे यूज़ करोगे, ऑब्जेक्टिव यूज़ करोगे। आपको किसमें दिया जाएगा, नॉमिनेटिव या सब्जेक्टिव फॉर्म में देंगे। नेक्स्ट देखते हैं, now there is no confusion, अब यहाँ पर कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। Now there is no confusion between you and I, आपके और मेरे बीच में कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। लेकिन यहाँ पे एक वर्ड दिया है बिटवीन, यानी दो लोगों में कोई कंफ्यूजन नहीं है। नाउ आप में और मेरे में कोई कंफ्यूजन नहीं है, मैं, मैं नहीं होगा यहाँ पर, हिंदी क्या हो जाएगी मेरे में। Now there is no confusion between you and me, अब मेरे में कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। जब आपको प्रीपोजिशन दिया हो तब आप क्या यूज़ करोगे, प्रीपोजिशन के साथ ऑब्जेक्टिव फॉर्म यूज़ करोगे, और ट्रांजिशन वर्ब के साथ भी आप क्या यूज़ करोगे, आपका ऑब्जेक्टिव फॉर्म यूज़ करोगे। Let them, let us, let me होता है ना, let us, let me, let them, let him, let her, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका ऑब्जेक्टिव फॉर्म हो जाएगा। और नेक्स्ट वाला क्या आपका, now there is no confusion between you and me, जब आपको प्रीपोजिशन देंगे तब भी आप कौन सा फॉर्म यूज़ करोगे, आप, आ, आप कौन सा फॉर्म यूज़ करोगे, ऑब्जेक्टिव फॉर्म यूज़ करोगे, नॉमिनेटिव या नॉमिनेटिव या सब्जेक्टिव फॉर्म नहीं यूज़ करोगे। नेक्स्ट रूल देखते हैं, in case of comparison, in case of comparison, comparison का अगर हम केस देखते हैं, मतलब अगर हमने दो चीज़ों को कंपेयर किया है, दो चीज़ों को कंपेयर हम कैसे कर सकते हैं, क्या हम दो अलग-अलग चीज़ों को कंपेयर कर सकते हैं? बोलेंगे कानपुर का मौसम मुंबई के मौसम से अच्छा है, तो कानपुर भी सिटी है और मुंबई भी सिटी है, उस हिसाब से हमने कंपेयर किया है। राम पढ़ने, श्याम पढ़ने से अच्छा है, तो राम और श्याम दो एक जैसी चीज़ों का ही तो कंपेरिजन किया जा सकता है कि अलग-अलग चीज़ों का कंपेयर नहीं कर सकते ना। तो नाउन का कंपेरिजन नाउन से होगा, सब्जेक्ट का कंपेरिजन सब्जेक्ट से होगा। तो देख लेते हैं यहाँ पर क्या रूल है। You are much better than me, किसकी बात की जा रही है, कौन है यहाँ पर, यू क्या है आपका सब्जेक्ट हो गया ना, जिससे बात की जा रही है वो भी तो सब्जेक्ट है। You are much better, तुम बहुत अच्छे हो या तुम मच बेटर हो, किससे, then यहाँ पे यू जब सब्जेक्ट है तो यहाँ पर आई भी आपका मी क्या हो जाएगा, मी की जगह हो जाएगा subject I. You are much better than I, तुम मुझसे अच्छे हो, तो क्या हो जाएगा, you are much better than I. Subject का कंपैरिजन, सब्जेक्ट का कंपैरिजन किससे होगा आपका, सब्जेक्ट से। यहाँ पर भी आपका यू क्या है, सब्जेक्ट है, तो सब्जेक्ट का कंपैरिजन सब्जेक्ट से। अगर यहाँ पे ऑब्जेक्ट देंगे तो आपका ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन किससे हो जाएगा, ऑब्जेक्ट से। अगला देखते हैं, I will not be selected because she considered, मैं सिलेक्ट नहीं होऊँगा, मुझे इतना तो समझ में आ गया, I will not be selected, मैं सिलेक्ट नहीं होगा। अभी आई तो सब्जेक्ट है आपका, सब्जेक्ट देखते हैं आगे क्या हो रहा है। I will not be selected because she considers, उसने कंसीडर कर लिया क्या, you are more observing than me, तुम मुझसे, अब यहाँ पे यू आपका सब्जेक्ट नहीं है, ये यहाँ पे ये यू क्या हो रहा है आपका ऑब्जेक्ट है, कंसीडर तो किसी और ने किया ना, किसने कंसीडर किया, उसने कंसीडर, she consider, उसने कंसीडर किया क्या, you are more observing than, you are more observing than me. यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका मी, जब ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन ऑब्जेक्ट से होगा तो यहाँ क्या हो जाएगा, you are more, uh, more observing than me. और यहाँ क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे यू आपका सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट का कंपैरिजन सब्जेक्ट से, और यहाँ पर आपका you object है तो ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन ऑब्जेक्ट से हो जाएगा, वहाँ पर आई नहीं होगा। सबसे पहले आपको ये पता करना पड़ेगा जो आपका फर्स्ट वर्ड है कंपैरिजन के केस में, ये ऑब्जेक्ट के फॉर्म में है कि सब्जेक्ट के फॉर्म में है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट केस में देखते हैं क्या है। Rule five, enjoy, avail, adapt, amuse, absent, avenge. Avenge means क्या होता है, बदला लेना, अपना बदला लेना। एक्विट, जब आपको जेल से छूटते हो आपको बरी किया जाता है। रिजाइन करना, apply, exert, as, reconcile, pride, present, introduce, busy, इन सब के साथ क्या होता है, इन सब के साथ एक वर्ड लगता है सेल्फ। ये आपको पेपर में बहुत ज़्यादा दिया जाता है, स्पेशली सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका फर्स्ट वर्ड। कुछ वर्ड होते हैं जो आपको प्रीवियस ईयर पेपर में हमेशा दिखते हैं, जो repeated most, most repeated questions होते हैं, जिसमें आपका अवे एंजॉय हो जाता है, अवेंज है, एब्सेंट है, ये कुछ ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट वर्ड होते हैं, इनको आपको किसी भी कीमत पे भूलना नहीं है। चलिए देखते हैं इसके एक बार रूल देख लेते हैं, सेंटेंस देख लेते हैं। You should not be absent for such a long time, क्या हो जाएगा, तुमको एब्सेंट नहीं होना चाहिए इतने ज़्यादा दिनों के लिए, तो क्या हो जाएगा, you should not be absent yourself. क्या हो जाएगा, you should not be absent yourself for such a long time. तो आपको ये सेंटेंस याद रखने होंगे, चाहे तो आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इस वाले सेंटेंस का आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए सो that आपको याद रहे कि कौन-कौन से वर्ड हैं। Enjoy, avail, adapt, amuse, assent, absent, avenge, acquit, resign, apply, exert, adjust, reconcile, pride, present, introduce, busy and content. अगर आपने स्क्रीनशॉट ले लिया तो फिर हम एक बार देख लेते हैं अपनी क्लास। यहाँ क्या हो जाएगा आपका एब्सेंट के साथ your self हो जाएगा, yourself. Last summer he went to his uncles, पिछले समर वो कहाँ गया था, अपने अंकल के पास गया था, uncle's village. Last summer he went to his uncle's village and he enjoyed very much, और वहाँ उसने क्या किया, बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। एंजॉय के साथ क्या आ जाएगा, लास्ट समर ही, ही का क्या हो जाएगा रिफ्लेक्सिव, ही का रिफ्लेक्सिव हो जाएगा himself. Last summer he enjoyed his, enjoyed himself. अगर यहाँ पर होता लास्ट समर आई वेंट तो यहाँ क्या हो जाता myself. Last summer we went तो यहाँ पे क्या हो जाता आर सेल्फ। आर का क्या हो जाएगा, अच्छा ये देखिए वी आपका प्लूरल होता है तो आर भी आपका प्लूरल, उसके साथ जो रिफ्लेक्सिव होगा वो भी प्लूरल फॉर्म में होगा। दे का क्या हो जाएगा, दे का हो जाएगा देम सेल्फ। कई बार आपको पेपर में क्या दे दिया जाता है, यहाँ पर आवर सेल्फ हो जाता है, ऐसे ही एल एफ दिया जाता है, वो आपको एक बार ध्यान से केयरफुल होकर ध्यान से पेपर देना होगा, ठीक है। तो ये आपने वर्ड देख लिया ना, इनके साथ क्या यूज होगा, हमेशा सेल्फ का ही यूज होगा, रिफ्लेक्सिव pronoun यूज होगा। नेक्स्ट रूल देखते हैं आपका, keep, hide, turn, stop, bath, rest, qualify, move, concentrate, hurry. इनके साथ क्या होता है, इनके साथ आपको एग्जाम में हमेशा रिफ्लेक्सिव यूज करके दे दिया जाता है। क्या करके दे दिया जाता है, रिफ्लेक्सिव यूज करके दे दिया जाता है। रिफ्लेक्सिव pronoun मीन्स रिफ्लेक्स से ही आपको याद रखना। रिफ्लेक्सिव कैसे याद करोगे कि रिफ्लेक्सिव कौन से होते हैं, आपको रिफ्लेक्ट वर्ड पता है, रिफ्लेक्ट मीन जो चीज़ें आपके पास रिफ्लेक्ट होती वापस आती है, यानी ही का क्या हो जाएगा, हिमसेल्फ वापस आ रहा है ना एक तरीके से, तो उसने अपना काम खुद से किया उस तरह से। He has hidden himself, तो यहाँ क्या हो जाएगा, he has hidden behind the wall, वो दीवार के पीछे छुप गया है। नेक्स्ट है many of them fail to qualify for the next round, बहुत सारे बच्चे क्या हुए एग्जाम में फेल हो गए नेक्स्ट राउंड के लिए, तो यहाँ पे क्या नहीं यूज करेंगे, देम सेल्फ का यूज गलत हो जाएगा। तो कौन कौन से वर्ड है, keep, hide, turn, stop, bath, rest, ये आपका सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है। Keep, turn, stop, bath, rest, qualify, move, concentrate और हरी, इनके साथ कभी भी हम रिफ्लेक्सिव pronoun का यूज नहीं करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट रूल की तरफ। Rule seven, leave, favour, report, separation, excuse, side, pardon and mention. इनके साथ क्या होता है, आप इनके साथ कभी भी आप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का यूज नहीं कर सकते हो। क्या नहीं कर सकते हो, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का यूज नहीं कर सकते हो। जैसे कि now I would like to take leave of you, जो करेक्ट फॉर्म होती है लीव ऑफ you. Leave के साथ कभी भी आप ऑब्जेक्टिव फॉर्म यूज नहीं कर सकते हो। लीव के साथ हमेशा क्या हो जाएगा, आपका सब्जेक्टिव फॉर्म हो जाएगा। जैसे now I would like to take leave of you, सभी में ये हो जाएगा। Separation from you, separation of you होता है, excuse of you, report of you, इस टाइप से यूज करेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, did you have to make his mention, did you have to make mention of him, क्या हो जाएगा, did you have mention of him. जिस तरह से आपने देखा ना कि आपको ये वर्ड पता होना चाहिए कौन कौन से वर्ड होते हैं, मेंशन है आपका, सेपरेशन, एक्सक्यूज, इन सारे वर्ड के साथ कभी भी आप ऑब्जेक्टिव फॉर्म नहीं लगाते हो। सबसे इंपॉर्टेंट जिसमें आपका कौन सा हो जाएगा, लीव वाला इंपॉर्टेंट है, सेपरेशन, एक्सक्यूज, ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट है। It was difficult for him, ये उसके लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था, to bear the pain of separation, तो क्या हो जाएगा, to bear the pain from separation of her, क्या हो जाएगा? It was difficult to bear the pain of separation of her. उससे अलग होने का दुख था, उसको उस बियर करना, उस दुख को टॉलरेट करना उसके लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था। नेक्स्ट रूल की तरफ देखते हैं। एज वेल, ये सबसे इंपॉर्टेंट रूल है, आप इसको बोल सकते हैं most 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 important rule. As well as, along with, together with, and not with, except, rather than, no, less than, in addition to, nothing but, like, unlike, besides. ये जो आपके वर्ड होते हैं सबसे ज़्यादा एग्जाम में इसी से बेस एरर आती है। तो आप ये देख लेते हैं, पहले रूल समझ लेते हैं, पहले एक बार सेंटेंस देख लेते हैं फिर हम रूल समझते हैं। Neeraj as well as, sentence में क्या आया? As well as Ragini wants to express their voice. यहाँ पे क्या होगा, ये जो वर्ड्स आपको दिए हैं, ये जो यहाँ मेंशन है, ये हमेशा अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चलते हैं। जो फर्स्ट आपका सब्जेक्ट होगा, जैसे यहाँ पे दो सब्जेक्ट हैं तो फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग इनके साथ आप यूज़ करेंगे, इनका क्या बोलते हैं इसको, आपका पॉजिटिव इनके अकॉर्डिंग यूज होगा। तो क्या हो जाएगा, Neeraj as well as Ragini wants to express his views. क्या हो जाएगा, हिज व्यूज। इसका तो आपके पास स्क्रीनशॉट होना ही चाहिए, सबसे इम्पोर्टेंट है। चाहे तो आप वॉलपेपर में अपने सेव करके रख सकते हैं, ये आपके लिए पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो क्या हो जाएगा, आपको कई बार कंफ्यूजन होता है कि हमें बाद वाला लेना है सब्जेक्ट के पहले वाला लेना है, तो आप क्या बोलोगे, एज वेल एज नीरज, उसके साथ साथ रागिनी ने भी अपने एक्सप्रेस व्यू किए। तो क्या पहले किसने किए, नीरज ने, तो आप किससे याद करोगे, फर्स्ट वाले पर्सन के अकॉर्डिंग हम करेंगे। तो क्या हो जाएगा, Neeraj as well as Ragini want to express his views. Ragini के अकॉर्डिंग नहीं होगा ना, तो यहाँ पर देम के अकॉर्डिंग होगा, दोनों की बात नहीं हो रही है, एक की बात हो रही है। नेक्स्ट देखते हैं, he together with his friends, he together with his friend was enjoying themselves. तो यहाँ क्या हो जाएगा, हिमसेल्फ हो जाएगा। हिमसेल्फ क्यों होगा, सेल्फ क्यों लगा, क्योंकि एंजॉय वर्ड आपको दिया हुआ है। क्या हो जाएगा, he together with his friend was enjoying himself at the party. He किसके लिए आया, ही हिमसेल्फ किसकी वजह से है, क्योंकि आपका फर्स्ट पर्सन ही दिया हुआ है, इसके अकॉर्डिंग आपका क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, हिम हो जाएगा, जो कि रिफ्लेक्सिव फॉर्म में दिया है। नेक्स्ट चलते हैं आपका नेक्स्ट है रूल नाइन, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, ये और इससे जस्ट पहले वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आइदर और, neither not, not only, not only के साथ हमेशा क्या आता है, नॉट ओनली जब भी, भी आपको सेंटेंस में दिया होगा उसके बाद बट ऑल्सो होगा। नॉट ओनली के बाद अगर आपको वर्ब दी है तो बट ऑल्सो के बाद भी वर्ब होगी। नॉट ओनली के बाद अगर आपको सब्जेक्ट दिया है तो उसके बट ऑल्सो के बाद भी सब्जेक्ट होगी। ये आपके एग्जाम में सबसे ज़्यादा रिपीटेड एरर में आती है। तो either or, neither not, not only, but also, none but, इनके साथ क्या होता है, इनके साथ जो नियरेस्ट।
नियरेस्ट सब्जेक्ट होता है उसके अकॉर्डिंग हम पजेसिव pronoun या pronoun का यूज़ करते हैं। जैसे देख लेते हैं आइदर योर मदर, या आइदर मतलब दो में से एक और नाइदर मतलब दोनों में से एक भी नहीं। आइदर मीन्स दो में से एक। आइदर और नाइदर का प्रयोग हमेशा किस लिए होता है? दो पर्सन के लिए, टू पर्सन का यूज़ करते हैं। आइदर मीन्स वन, दोनों में से एक। जैसे कि आइदर योर मदर, या तो तुम्हारे मदर और योर फादर, या तुम्हारे father has to present herself before the magistrate, या तो तुम्हारे मम्मी को या तुम्हारे पापा को कहाँ प्रेजेंट होना है? मजिस्ट्रेट के आगे प्रेजेंट होना है। कहाँ प्रेजेंट होना है? मजिस्ट्रेट के आगे प्रेजेंट होना। तो अभी हमने बात की ये नियरेस्ट सब्जेक्ट जो होगा आपका उसके अकॉर्डिंग होगा। तो नियरेस्ट सब्जेक्ट कौन सा हो जाता है वर्ब के? फादर क्या है? मेल है, ही हो जाएगा। तो यहाँ क्या हो जाएगा आपका? हिमसेल्फ। इसका भी आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं साइड हो जाती हूँ। आइदर और, neither nor, not only but also और नन बट, इनका क्या हो जाएगा? आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ये जो है इनके साथ जो नियरेस्ट वर्ड यानी बाद में जो आपकी वर्ब आएगी, बाद में जो नाउन आएगा, सब्जेक्ट आएगा, उसके अकॉर्डिंग करेंगे। आइदर योर मदर और योर फादर, तो फादर आपके बाद में आ रहे हैं तो इनके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा? हिमसेल्फ हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। Not only the boy but also his parents, तो यहाँ पे बाद में कौन आ रहा है? नियरेस्ट वाली कौन सी हो जाएगी सब्जेक्ट? पेरेंट्स हो जाएंगे बाद वाले, तो ये आपके क्या हो जाएंगे? प्लूरल फॉर्म में है, तो यहाँ पे देम हो जाएगा। Not only the boy, boy आपका सिंगुलर है लेकिन हमें इससे मतलब नहीं है। क्यों नहीं मतलब है? क्योंकि यहाँ पे हमें वर्ड क्या दिया है? बट ऑल्सो। अभी हमने पढ़ा नॉट ओनली बट ऑल्सो के साथ क्या होगा? नियरेस्ट के अकॉर्डिंग हम काम करेंगे, नियरेस्ट सब्जेक्ट के according. Not only the boy but also his parents regretted, यहाँ पे आपको वर्ड दिया रिग्रेटेड हिज मिस्टेक्स, यहाँ क्या हो जाएगा? देयर मिस्टेक। केवल बच्चे ने नहीं कि उसके पेरेंट्स ने भी अपनी मिस्टेक को माना है, तो क्या हो जाएगा? उसके लिए रिग्रेट किया, रिग्रेट मीन्स पछतावा करना। Not only the boy but also his parents regretted for their mistakes, तो क्या हो जाएगा? नॉट ओनली आइदर और नाइदर नॉर और बट ऑल्सो नन बट, इनके साथ हमेशा सेकेंड वाला जो आपका यानी नियरेस्ट जो आपका सब्जेक्ट होगा वर्ब के उसके अकॉर्डिंग हम चेंज करेंगे, और जो एज वेल वाला है उसमें फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हम चेंज करते हैं। नेक्स्ट रूल देखते हैं आपका, either neither and no any one none. Either और नाइदर आपका दो पर्सन के लिए यूज होता है, any one none more than two person के लिए यूज होता है। आइदर और दो पर्सन के लिए, एनी वन और नन आपका एक पर्सन, एक दो पर्सन से ज़्यादा के लिए यूज होता है। जैसे आइदर ऑफ थ्री ब्रदर्स, अभी हमने बात की आइदर कितने लोगों के लिए यूज होता है? दो पर्सन के लिए। यहाँ पे कितने पर्सन दिए? तीन पर्सन दिए, तो यहाँ क्या हो जाएगा? Any, any one of three brothers knows this fact. यहाँ पे हम पर्सन को तो नहीं चेंज कर सकते हैं, हम pronoun पढ़ रहे हैं तो pronoun को चेंज करेंगे। यहाँ पे तीन भाई से दो भाई नहीं कर देंगे, किसी के एक भाई को तो टपका तो देंगे नहीं, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा?
टू ब्रदर्स नहीं कर देंगे हम यहाँ पर, उसकी जगह हम क्या करेंगे, अपने सेंटेंस को करेक्ट करेंगे, क्योंकि आपको एरर ये नहीं देंगे कि उसके भाई कितने हैं, रीजनिंग का क्वेश्चन आपको नहीं लगाने को देंगे ना, तो आपको अपना english का देखना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, any one of the three brothers knows this fact, तीन में से, अ, कोई एक भाई ही इस फैक्ट को जानता है। नेक्स्ट देखते हैं, none of his legs will be amputated, मतलब, अ, एक तरह से कट करके निकाल देना। यू मे टेक आइदर, तो क्या हो जाएगा, लेग कितने होते हैं, तीन होते हैं, चार होते हैं, पांच होते हैं, अपने लेग की बात करना है, वैसे भी जानवर के लेग की बात नहीं होना है, यहाँ पे पर्सन की बात हो रही है। तो क्या हो जाएगा, नन ऑफ हिज लेग, उसके लेग कितने होंगे, नाइदर आइदर होगा या नन होगा। अगर दो से ज़्यादा पैर है तो आपके लिए सेंटेंस सही है, बट अगर दो ही पैर है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, नाइदर ऑफ हिज लेग्स, क्या हो जाएगा, neither of his legs will be amputated, you may take either, तुम कोई सा भी लेग ले सकते हो। चलिए देखते हैं next, each every either neither none और one use as a subject. चलिए देखते हैं थर्ड पर्सन, आपका ये पहले सेंटेंस देख लेते हैं। सेंटेंस क्या, each is required to submit their hand written application. यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं, ईच, कल हमने बात की थी ईच क्या होता है, प्रत्येक के लिए एक एक इंडिविजुअल पर्सन की बात हो रही है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ईच इज रिक्वायर्ड, हर एक पर्सन को, इंडिविजुअल एक एक पर्सन को क्या सबमिट करना, देयर हैंड रिटन एप्लीकेशन। आपको, अ, टाइप्ड या फिर कंप्यूटराइज पिक्चर नहीं, कंप्यूटराइज एप्लीकेशन नहीं सबमिट करनी है, हैंड रिटन एप्लीकेशन सेंड करनी है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, each is required to submit, क्या हो जाएगा, हिज, यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, हिज हो जाएगा। उनको सबकी नहीं सबमिट करनी, एक एक पर्सन को अपनी अपनी करनी होती है। जैसे बोलते हैं ना according to roll number one by one आप आएंगे, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, हिज हो जाएगा। नेक्स्ट क्या आपका, none can say anything against their, यहाँ क्या हो जाएगा, अगेंस्ट हिज पार्टनर्स, किसी को भी अपने पेरेंट्स के बारे में बुरा नहीं बोलना चाहिए, तो क्या हो जाएगा आपका, हिज हो जाएगा। ये रूल देख लेते हैं, each every either neither none और एनी। जब ये एज अ सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चूज होते हैं तो हम क्या होता है, अगर थर्ड पर्सन में पर्सन की बात की जा रही है तो क्या हो जाएगा, ही शी इट का यूज हो जाएगा। अगर हम ऑब्जेक्टिव की केस की बात कर रहे हैं तो हिम हर इट्स हो जाएगा। अगर आप पजेसिव की बात कर रहे हो, पजेसिव एडजेक्टिव या पजेसिव pronoun की या रिफ्लेक्सिव की बात कर रहे हो तो अकॉर्डिंग चेंज होगा, आप उसके अकॉर्डिंग ही चेंज करोगे, प्लूरल फॉर्म में नहीं सिंगुलर फॉर्म में ही रखोगे। और मोस्टली अगर हम पर्सन नहीं गिवन होता है तो हम ही की बात करते हैं, क्योंकि इंडिया क्या आपका मेल डोमिनेटिंग कंट्री है ना, तो आप ही की ही बात करोगे। चलते हैं नेक्स्ट। चलिए आज की क्लास यहाँ ओवर करते हैं। Thank you for watching this video. If you like this video please don't do like, share, subscribe and press the hit icon.